कातिक मास अमाउस्या के दिन हम दिपावली मनाते आ रहे हैं उसका मुख्य कारण यह है आज से साढ़े पांच वर्स पहले लगभग भगवान श्री राम अयुध्या लोटे थे रावन का वद करके तो श्री राम के अयुध्या वापस आने के कारण पूरे सभी लोग दिपावली मनाये हर्स और लास के साथ यह तो हमने सास्तों में पढ़ा है हमारे पूर्वजु ने कहा था इसलिए आज भी हम दिपावली मनाते आ रहे हैं किन्तु इस युग में आज हम और आप अपने न स्री राम लिला पुना अवतरित हो रहे हैं उस मंदर निर्मान के माध्यम से उसी आयोध्या में जहां भगवान पुरुशुत्त मर्यादा भगवान स्री राम चंद्र जी का राम लिला के रूप में अवतरन हुआ था आज पुना हो रहा है तो हमें फिर 22 जनवरी 2024 उस दि कमदार में और भगवान को प्रदर्शन करना चाहते हैं कि देखे हम कितने प्रशन है आपके अवतरन से तो इस ऐसर पर हम सभी 22 जन्वरी 2024 को 800-12 के साथ पुरह दिपावली मनाएंगे अभी तो हम कार्तिक में मनाएंगे और 2024 में 22 दिपावली होगी अभी भी हम 9RO με मनाएंगे दिपावली जन्वरी में मनेगा और जो समानने रूप से प्रते कवर्स होता है पूरा नौंबर में 2024 में बनेगा तो जैजे स्री राम दिपावली में फिर मुलाकत होती है हर सो लोग साल पूरा दीप माला सजाएंगे अपने घरों में मंदिरों में कुवे में बावडी में अपने शिवाले में जैजे स्री राम